नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है स्टॉक मनी मेकर्स के MCX ट्रेडिंग चैनल में आज हम बात करेंगे कैसे हमारे ट्रेडर्स ने क्रूड ओयल में आराम से 90 से 100 पॉइंट निकाला हुआ है और कितना मतलब इसली निकल में कॉपर में और क्रूड ओयल में तीनों में आदे घंटे में प्रॉफिट कमा है इन लोगों ने ठीक है तो उससे पहले डिस्कस करने से पहले क्या रिज़न था क्रूड ओयल के इतना बड़े फॉल के पीछे जो रिज़न था वो हम डिस्कस करेंगे लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दू स्टॉक मनी मेकर्स को प्रॉफिट करेंगे अब हम बात करेंगे क्रूड हल के बारे में आप देख सकते हो टेलीग्राम चैनल में हमने कुछ प्रॉफिट स्क्रिंशॉट अब इक आपने की लिंक आपको बस हमारे कोई भी वीडियो की नीचे जाना होगा डिस्क्रिप्शन में आपको रेफरेंस लिंक मिल जाएगी जैसे ही आप LIS Blue में account open करते हो आपको lifetime equity और m6 calls free of cost मिलेंगे high margin के साथ तो आपको account opening भी free हो रहा है जैसे ही आप account open करते हो fees pay करके account opening charge pay करके आप account open करते हो जैसे ही आप trading चालू करते हो हमारे calls पे आपको 500 रुपीस refund हो जाता है तो जितना जल्दी हो सके LIS Blue में account open कीजिए हमारे reference में कोई भी वीडियो के नीचे आपको link मिल जाएगी अब हम बात करेंगे crude oil के fall के बारे में तो जैसा कि आप देख सकते हो कि crude oil का 100% से 0% का retracement यहाँ पे draw किया हुआ है 1R का time frame select किया हुआ है इस प्ले में देख सकते हो है के नशी चार्ट स्टाइल यूस किया हुआ है यह एक नशी यूस करने का मतलब है कि ज्यादा noise ना create हो तो एक simple language में मैं आपको बता देता हूँ वीडियो short में कि 61.8% का जो रेजिस्टेंस है यह जो फिब्रनाची का price action है retracement level है यहां तक पहुचना crude oil के लिए बहुत बड़ी बात थी वह वहां तक पहुची नहीं पाया क्योंकि 50% का जो retracement level है resistance है वो sustain ही नहीं कर पाया आप देख सकते हो यहां पे candle ने closing तो दिया उपर बट वहां से वो एक fake spike अगले minute 1 आके time frame में अगर आप देखोगे तो वहां से crude oil का false start होता है और वहां से start होता है तो आप देख सकते हो जो 2145 का जो high था crude oil का वहां से वो गिर के एक ही candle में आके time frame में आप देख सकते हो नया लो मारा वो 2038 का था 2038 के बाद वो 2013 का लो मारा और उसके बाद जो अभी का recent low है वो 1938 का है और मैं आपको screenshot बता दू कि हमने जो cell call दिया था crude oil में उसका आप range देख सकते हो cell का call दिया था crude oil का 2019 से 25 का SL 2050 के आसपास था और target आप देख सकते हो 1940 का था मतलब हमारा 100 point का target easily achieve हो चुका है इसमें आप देख सकते हों यहाँ पर crude oil का downfall open है अभी कहां तक open है मैं वो भी आपको बता देता हूँ ताकि जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं उनके लिए ये बहुत ही helpful रहेगा crude oil का target 1904 तक open है और second target मैं आपको बता दू 1835 और उसके बाद का जो target है वो है 1780 ये तीन crude oil के target है अगर crude oil को bounce करना हो तो वो ये तीन level से bounce हो सकता है तो जितना हो सके उतना आप crude oil में sell on rise रही है अभी भी crude oil buy mode पे नहीं है अगर चाहो तो crude oil इतना तूट सकता है कि ये वापस से low बना सकता है 1711 का 1710 का low ये बना सकता है तो guys आप हमारे technical analysis के call पे trade करना चालू कर दीजिए free of cost है free of account open करना है आपको बस हमारे वीडियो के description में जाए telegram channel join कीजिए और वहाँ से आप हमारे reference में account open करके prime membership के calls पे trade कर सकते हो thank you happy trading happy investing just don't forget to like and subscribe stock money makers have a nice day